राम राम जी, Balaji suit vlogs sonipat में आप सबका स्वागत है। एक बार फिर से मैं आपकी नई वीडियो में यानी कि सेकंड क्लास में आप सबका स्वागत करती हूँ। पहली वीडियो में मैंने आपको सूट की कटिंग की वीडियो दिखाई थी कि सूट की कटिंग कैसे की जाती है, बाजू की कटिंग कैसे की जाती है और सलवार की कटिंग कैसे की जाती है। इसके बाद मैं आपके लिए लेके आई हूँ सूट की स्टिचिंग की वीडियो के मैंने सूट कैसे सिला था। ए, ये देखो जो मैंने सूट सिलकर तैयार कर लिया है इस वीडियो में, ये देखो एकदम मस्त फिटिंग आई है सूट की। और जो यहाँ पर ये पट्टी लगाई है मैंने, यहाँ पे जो ये बाजू अटैच की है, इसमें इस वीडियो में आपको सब कुछ मिलेगा कि मैंने इस सूट में किस तरह से बाजू लगाई है, कैसे इसका गला तैयार किया है। और जो ये मैंने आपको कट लगाए थे ना, यहाँ पे कट लगाने बताए थे, ये देखो कितनी अच्छी तरीके से, देखो बिल्कुल कोई भी कोना इधर से उधर नहीं हुआ है। जो कुछ ये किनारी जो हमारी बड़ी छोटी आ जाती है ना, एक भी किनारी बड़ी छोटी नहीं आई, बिल्कुल फिट बैठी है। तो इसके लिए मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगी कि मैंने किस तरह से इसकी स्टिचिंग की है। तो चलिए देखते हैं, वीडियो को ज्यादा लंबा ना करते हुए चलिए देखते हैं। और जिसको मेरी वीडियो पसंद आई मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, लाइक किया करो ताकि मुझे पता चल सके कि मेरी वीडियो को आप कितना पसंद करते हो। और कमेंट्स करके बताइए कि आपको किस तरह की वीडियो चाहिए, वो मैं आपको अपनी अगली वीडियो में दिखाऊंगी। चलिए चलते हैं।
ये देखो, पहले मैंने सूट का गला लगाना है तो इसके लिए एक्स्ट्रा कपड़ा था तो मैंने सूट का एक्स्ट्रा कपड़ा ले लिया है और इस पर लगाऊंगी अब मैं गला। ये देखो, मैं इस गले को इस पर कर रही हूँ अटैच। साइड में मैंने थोड़ा सा कपड़ा छोड़ दिया है जो इस गले पर मुड़ेगा। अब मैं एक पैर का मार्जिन रखते हुए इसकी सिलाई को चला रही हूँ। मशीन की सिलाई को देखो कितनी आराम से एकदम फिट। और जो ये एक्स्ट्रा कपड़ा है, आज सिर्फ आधे इंच का मार्जिन रखते हुए जो एक्स्ट्रा कपड़ा था मैं उसको कट कर रही हूँ। सिर्फ आधा इंच का कपड़ा मैंने रखा है गले के साथ साथ, बाकी का मैंने कर दिया है कटिंग में अलग। ये देखो, अब इसको इसके ऊपर मैं कर दूंगी फोल्ड। वीडियो थोड़ी लंबी होगी, लेकिन जो सीख रहे हैं ना उनके लिए वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं है। दो दो तीन तीन घंटे वो सिलाई सेंटर पर भी तो जाके सीख के आते हैं, और मैं तो आपको सब कुछ घर बैठे सिखा रही हूँ। जब आपकी मर्जी करे वीडियो को उठा के देख सकते हो। अब जो ये अंदर वाला कपड़ा है ना, इसको मैं कट कर रही हूँ। बुकरम को नहीं कट कर रही, लेकिन इसके साथ जो है ना साथ साथ ये कपड़ा ज़रूर कटिंग कर रही हूँ। आप बुकरम पर कैंची मत जाने देना, ठीक है। ये धागे वागे काट रही हूँ एक बार मैं। अब इसको दोनों को एक साथ मिला लिया मैंने, देखो ऊपर से, और मैं अब लगाऊंगी इस पर बीच वाला निशान, ठीक है। मैंने सूट के गले पर भी बीच वाला निशान लगाया था और इस पर भी लगा रही हूँ। ये हमारा बैक साइड है, इसकी छटाई नहीं हो रखी ना, तो ये हमारा बैक साइड है। और ये हमारा फ्रंट साइड। मैंने आपको पहली वीडियो में बताया होगा कि सूट की जो फ्रंट साइड की छटाई कैसे की थी, और ये बीच का निशान लगाया था। ये बीच का निशान अब देखना कैसे काम आएगा ये गला लगाते वक्त। देखो कैसे गला लगा रही हूँ मैं।
इसको देखो, ये मैंने मशीन के नीचे कपड़े को फैलाया और इस गले को रखा यहाँ पर। ये ढाई इंच का कट मैंने ऊपर ऐसे ही लगाया था कि हमारा गला फिट बैठे हो, जो बीच वाला निशान है बीच पर ही आना चाहिए। इस साइड से मैं क्या करूँगी, दो तीन इंच की सिलाई लेके आऊँगी अंदर की साइड में। गले का बीच का निशान बीच में ही रहेगा। ये देखो, दो तीन इंच की मैंने सिलाई लगा दी। अब मैं इसको यहाँ से हटा रही हूँ। अब दूसरी साइड से लेके आऊँगी। इससे क्या होगा ना, जो हमारा बीच का निशान है वो सिर्फ बीच में ही रहेगा और हमारे गले की जो गोलाई है वो एकदम मस्त आएगी। ये देखो, ये बीच का निशान मेरा बीच पर ही है। जो बिगिनर्स है ना, ये टिप्स सिर्फ उनके लिए यूजफुल होती है। बड़े बड़े टेलर तो वैसे भी लगा लेते हैं भाई। ये देखो, बीच का निशान बिल्कुल बीच में ही आया है। कई बार ये बीच का निशान ही हमारा तिरछा आ जाता है, जिससे हमारे गला तिरछा दिखाई देता है पहनने के बाद। ये देखो, बीच का निशान सिर्फ बीच में ही है, तो ये निशान मैंने इसलिए लगाया था। अब ये सिंगल सिलाई है तो मैं इसको थोड़ा सा मोटा लगाया था ये मैंने, तब इसको मैं थोड़े से पतला बखिया करके दोबारा से फिट कर देती हूँ। फिनिशिंग आ जाएगी इससे और हमारे गले की जो मजबूती है ना, डबल सिलाई करने के बाद वो भी अच्छी रहेगी। अब इसको मैं बीच से फिर से कटिंग कर रही हूँ, जो एक्स्ट्रा कपड़ा था हमारा सूट का। बुकरम को मत काट देना भाई कहीं, बुकरम पर कैंची लेके जाओ। ये देखो, अब मैं इस पर ना इसको फोल्ड करूँगी तो थोड़ा सा कपड़ा खिंचा खिंचा रहेगा। इसके लिए मुझे मैं क्या करूँगी, इसमें थोड़े से कट दे दूँगी। उल्टी साइड से कट लगाएंगे ना तो हमें दिखाई भी देगी सिलाई। सीधी साइड से कट लगाएंगे तो कहीं हमारी सिलाई कट ना जाए, क्यों बुकरम पर दो तीन सिलाई लग चुकी है पहले ही। अब इसको ऐसे फोल्ड करूँगी मैं। ये देखो, बिल्कुल फिनिशिंग के साथ कोई झोल नहीं आएगा। अगर हम कट दे के इस गले को फोल्ड करते हैं ना तो इसमें बिल्कुल झोल नहीं आता। ये देखो कितनी अच्छी सफाई के साथ ये फोल्ड हो रहा है। ऐसे कई बार बिगनर्स है ना, ऐसा सीधा कर देते हैं गल को सिलाई कर देते हैं तो उसमें झोल आता है, लेकिन जिस शेप में ये गला है ना उसी शेप में इसकी सिलाई किया करो, चाहे आपको बूट को उठा उठा कर चलाना पड़े। देखो बिना किसी झोल के हमारा फ्रंट गला हो गया है तैयार। देखो हो गया। अब लगाएंगे हम अपना बैक साइड वाला गला। बैक साइड वाला गले की लंबाई चौड़ाई आपके अनुसार है, जो जितना बड़ा पहने वो उस हिसाब से इस पर लंबाई का निशान लगा सकता है। ये देखो यहाँ ढाई इंच था, मैंने नीचे भी ढाई इंच का ही निशान लगाऊंगी। लंबाई आप अपनी आवश्यकता के अनुसार कम बत्ती कितना भी कर सकते हो। मुझे तो साढ़े पाँच इंच का बनाना है, ठीक है, तो मैं इसको साढ़े पाँच इंच का तैयार कर रही हूँ। नीचे ढाई इंच और ऊपर ये लगा दिया साढ़े पाँच इंच, मतलब ये एक बॉक्स बना लिया मैंने और उस पर कोने में दे दिया मैंने आध इंच की गोलाई, ठीक है। आध इंच की गोलाई से जो हम गले की गोलाई बनाते हैं ना वो बिल्कुल फिट बैठती है। और ऊपर ऐसे ही सीधा कटिंग कर दिया मैंने। ये देखो बैक गले की गोलाई होगी हमारी तैयार। <clears throat> अब इस पर लगाऊँगी मैं एक तिरछी पट्टी, जिसको रेगमा पट्टी बोलते हैं। रे, जितनी तिरछी पट्टी होगी ना हमारी मतलब जैसे रुमाल को बीचों बीच नहीं काट देते तिरछेपन में, वैसे ही पट्टी जितनी तिरछी पट्टी होगी, गले की फिनिशिंग भी उतनी अच्छी आएगी। बैक गले में ज़्यादातर मैं पट्टी यूज़ करती हूँ, बुकरम यूज़ नहीं करती। जिसको डबल फोल्ड करनी है वो दो इंच रख सकता पट्टी की चौड़ाई, लेकिन मैं सिंगल लगाऊँगी तो इसकी मैं डेढ़ इंच की चौड़ाई रख रही हूँ। ये देखो, ये मैंने कर ली है एक तिरछी पट्टी कटिंग। कई बार हम कम क्या करते हैं, बिगिनर्स ऐसे काट देते हैं कि होगी पट्टी सीधी, लेकिन ऐसे नहीं, ये पट्टी चौड़ाई में जैसे है ना उसको इसी हिसाब से ऐसे काटो, तब सीधी होएगी। अब इस पर लगाऊँगी मैं बैक साइड के गले पे ये पट्टी, देखो सूट की सुलटी साइड और पट्टी की भी सुलटी साइड। अब यहाँ से चलाऊँगी मैं इस पर सिलाई, मतलब एक पैर का मार्जिन देते हुए मैं सिलाई चलाऊँगी। मतलब अंदर की साइड में मैंने एक पैर का कपड़ा रखा है, उसके साथ साथ ये पट्टी को खींचना नहीं है, बिल्कुल लूज लूज लगाना है। ये देखो लूज लूज लगाना है। ये देखो मैंने गले को लगा दिया बिल्कुल लूज लूज। हमारा बैक साइड का गला हो गया तैयार। अब इसको क्या करूँगी मैं, ये देखो इस पर गुम सिलाई लगा रही हूँ, इसको ऐसे ही करके देखो, जो ये कपड़ा था नीचे का पट्टी वाली साइड में मैंने कर लिया है और ऊपर से लगा रही हूँ मैं गुम सिलाई। देखो आपको दिखाई दे रही होगी, लेकिन ये थोड़ा सा गहरे कलर का कपड़ा है ना, इस पर आपको कम दिखाई दे रही हो। आगे अगर मैं जो आपको वीडियो दिखाऊंगी ना वो हल्के कलर के सूट पर ही दिखाऊंगी, ताकि आपको सिलाई आसानी से दिख सके। अब ये एक्स्ट्रा कपड़ा था मैंने कर दिया इसको कटिंग। ये देखो अब इसमें भी मैं थोड़े थोड़े से कट दे दूँगी, ताकि जब हम इसको फोल्ड करें ना तो कपड़ा खींचे नहीं, मुड़ने में आसानी हो जाएगी। ये देखो ठीक है, अब ये कुछ ऐसे दिखाई देगा आपको। ये देखो बीच वाली पट्टी पे झालर सी दिखाई दे रही ना, ये जब हम फोल्ड करेंगे ना तो बिल्कुल आसानी से फोल्ड हो जाएगी। अब ये जो गले हैं ना, हम इसको कंधे कैसे अटैच करेंगे, गले के कंधे कैसे अटैच करेंगे ये देखना आप। इसको एक दूसरे के ऊपर ऐसे रखा, सुलटे पर सुलटा, मतलब यानी कि बाहर की साइड में दोनों उल्टी साइड दिखाई देनी चाहिए। और ये जो नीचे वाला कपड़ा है ना, इसको एक दो पॉइंट आगे की साइड में निकालना है गले के। जो फ्रंट वाला गला है ये देखो, ये नीचे वाला कपड़ा एक दो इंच, मतलब एक दो पॉइंट इंच नहीं, सॉरी एक दो पॉइंट, ये देखो इस पर ऐसे रख के इसको ऐसे फोल्ड कर देंगे। ये देखो, और सिलाई चला देंगे। इससे क्या होगा, जो हमारे कंधे की सिलाई है ना वो फटेगी नहीं कभी भी, फिक्स हो जाएगा ये हमारा अंदर की साइड में। देखो इस पर ध्यान से देखना, ये ध्यान देने वाले बात है। देखो इसको ऐसे इसके ऊपर रखूँगी, एक दो पॉइंट आगे रख के और ऐसे फोल्ड कर दूँगी। अगर बराबर रखेंगे ना तो हमारा आगे से कोना निकला हुआ दिखाई देगा, इसलिए मैं बैक वाले जो कपड़ा है ना उसको एक दो पॉइंट आगे रखती हूँ और फिर सिलाई चलाती हूँ फोल्ड करके। ये देखो अब मैं इसको ऐसे यहाँ ऐसे हो गया, अब इसको देखो फोल्ड कर रही हूँ, बिल्कुल फिक्स हो गए हमारे कंधे और अंदर की सिलाई भी नहीं दिखाई दे रही है, देखो। अब मैं इस पलटी को कर दूँगी फोल्ड। कट देने के बाद ये पट्टी भी आराम से फोल्ड हो जाएगी। वीडियो थोड़ी लंबी हो जाती है, लेकिन जो बिगिनर्स है ना उनको समझने में आसानी भी तो ऐसे ही होती है। टेलर तो फटाफट समझ लेते हैं, लेकिन जो बिगिनर्स हैं जिनको मैं सिलाई सिखा रही हूँ, जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, वो इस वीडियो को आराम से वॉच करना, आप घर बैठे ही सिलाई सीख जाओगे। ये देखो हो गया, बिल्कुल फिनिशिंग के साथ हमारा बैक वाला गला था वो भी बन गया है। अब लगाएंगे इस पर फिटिंग के निशान। मैंने जो एक्स्ट्रा मार्जिन लिया था ना, सबसे पहले तो मैं एक्स्ट्रा मार्जिन को, यानी कि जैसे मैंने दो इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन लिया था, तो मैं पहले दो इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन लिया था ना, उसको देखो निशान लगाऊंगे दोनों साइड से दो दो इंच एक्स्ट्रा छोड़ के, या दो इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन था, ये देखो मैंने निशान लगा दिया। और ऊपर से ढाई इंच जो हम फिटिंग लगा रहे हैं ना अपनी, वो ऊपर से ढाई इंच छोड़ के लगाएंगे। जो हमारी चेस्ट की हमने फिटिंग ली थी ऊपर से ढाई इंच छोड़ के लगाएंगे। और दो इंच का जो हमारा मार्जिन था एक्स्ट्रा मैंने लिया था कपड़े में, वो आप देखना समझ में आ जाएगी आपको। और ये कट था ना, यहाँ पे मैंने कमर का निशान लगाया था, अब यहाँ से भी मैं दो दो इंच का ही जो मार्जिन था वो कम कर रही हूँ। दो इंच एक्स्ट्रा लिया था तो फिटिंग का निशान यहाँ से कम हो जाएगा, तो जो हमारी दो इंच एक्स्ट्रा था ना वो कम होके हमारी फिटिंग फिट बैठेगी। अब यहाँ से देखो इसे कितनी है, चालीस, ठीक है। उसकी चेस्ट का जो मेजरमेंट है आपको मैंने स्क्रीन पर दिखा था ना, चालीस का है उसकी चेस्ट चालीस, और ये है हिप उसकी अड़तीस। ये देखो उन्नीस आया, इसमें आपको इंची टेप थोड़ा सा तिरछा दिखाई दे रहा है, पता नहीं क्यों, लेकिन आप मेरी आवाज़ पर फोकस करना है कि मैं क्या बता रही हूँ आपको, कितनी उसकी फिटिंग है। और मैंने इस पर स्क्रीन पे भी मेजरमेंट का फ़ोटो लगा रखा है। अब यहाँ से भी मैंने दो इंच एक्स्ट्रा था वो कम कर दिया, और दूसरी साइड से भी मैं ऐसे ही कम करूँगी। ये जो हमारा कट का निशान है ना चाक का, यहीं पे लगाऊंगी मैं दो इंच का एक्स्ट्रा। ये देखो यहाँ से भी दो इंच ऐसे करके निशान लगा लूँगी। अब इसको भी हम यहाँ से नाप लेंगे कितना हो गया ये, यहाँ से यहाँ तक हो गया ये ट्वेंटी वन प्लस हाफ, यानी कि फोर्टी थ्री, ठीक है। अब यहाँ से नीचे वाले निशान को कमर वाले निशान से मिला दूंगी, और जो ऊपर वाला निशान है उसको थोड़ी सी गोलाई की शेप दे के उसमें चेस्ट वाले निशान में मिला रही हूँ। और जो ये ऊपर वाला निशान है ना, जहाँ तक मैंने ढाई का निशान लगाया था, जितना यहाँ पे मार्जिन होगा, जैसे दो इंच है तो ऊपर सीधा दो इंच पर ही मैं इसको मिला दूंगी। जो हमारे काख में एक गोबा सा नहीं बन जाता, कपड़ा ज़्यादा इकट्ठा होता है, इससे वो कपड़ा इकट्ठा नहीं होगा। मैं फिटिंग अलग से एक वीडियो और डालूंगी जो सिर्फ आपको फिटिंग बताने के लिए ही होगी।
लेकिन आपकी स्टार्टिंग की क्लास है, पहले आप जो जितना सिंपल सीखोगे ना उतना ही अच्छा रहेगा। अब ये देखो मैं इस पर फिटिंग की सिलाई लगा रही हूँ निशान लगाने के बाद। दो इंच ऊपर से लेके आई और फिर इसको वापस फोल्ड कर रही हूँ मैं सिलाई को, वापस मोड़ लेगी मशीन के बूट को और ऊपर तक ले आई हूँ। अब एक इंच का मार्जिन देते हुए, मतलब एक पैर का, सॉरी एक पैर का मार्जिन देते हुए मैं इसको वापस से उसी सिलाई में ला के मिला दूँगी। नीचे से मतलब दो इंच जहाँ से मैंने सिलाई स्टार्ट की थी उस दो इंच में आके मिला दूँगी और यहाँ से वापस ले जाऊँगी। इससे क्या होगा, जो हमारे साइड नीचे वाली है ना, ये देखो मैं खोल के दिखाती हूँ। ये देखो ये सिलाई है, मैंने इसलिए इसलिए लगाई ताकि यहाँ से ये फटे नहीं, फिक्स हो जाएगा। ये देखो ये फिक्स हो गया। अगर हम ऐसे कैसी सिलाई सीधी ऊपर ले जाते हैं ना तो ये हमारा फिक्स नहीं होता और धागे निकलते। इसमें देखो ये यहाँ से मैंने दो इंच ऊपर की साइड से नीचे लेके आऊँगी मैं। अब इस बकियों को कट पर कट मिलाना है, कमर का कट कमर के कट से। इससे जो हमारे नीचे की जो फोल्ड करने वाली सिलाई है ना, जो हम चाक नीचे से लंबाई लेंथ को, लंबाई को फोल्ड करेंगे वो बिल्कुल फिट बैठेगी। ये देखो दो इंच ऊपर रखी, फिर मैंने इसको वापस से घुमा लिया। वीडियो में आपको आसानी से दिखाई दे रही है, ठीक है। अब मैंने दोनों साइड फिटिंग भी लगा ली है और देखो ये दोनों साइड हमारी फिक्स होगी, कोई मतलब ये उधरने वाला काम नहीं है इसमें। अब ये तो तिरछी पट्टी थी, अब मैंने इसको एक नाड़ा बनाना है छोटा सा, जो इसको मतलब जैसे जहाँ पर हम आई बनाते हैं ना वहाँ पर मुझे एक नाड़ा चाहिए जिसको डोरी बोलते हैं। तो ये सीधी पट्टी का ही होना चाहिए, खिंची हुई पट्टी का नहीं होना चाहिए। ये देखो अब मैं इस पर एक डोरी बना रही हूँ इससे। ये डोरी सीधी पट्टी की हो, थोड़ी सी मतलब कितनी सी मोटी, आधे इंच की मोटी पट्टी चल जाएगी। इससे जो हमारी साइड है ना वो सूट की बिल्कुल मजबूत हो जाती है। अब जितनी हमारी चौड़ाई थी, मतलब दो दो चार इंच की चौड़ाई लंबाई की हमने दो पट्टियाँ ले ली हैं। एक पट्टी की लंबाई चार इंच है, ठीक है, क्योंकि हमने दो दो इंच का जो मार्जिन लिया था वो छोड़ा था, तो चार इंच हो जाएगा टोटल। अब इसको ऐसे खोल लिया मैंने, देखो ये जहाँ पर कट का निशान था ना वहाँ से मैं अब सिलाई को रखूँगी और पट्टी को, ये देखो यहाँ तक मैं लेके आऊँगी जहाँ तक हमारी सिलाई है। अब इसको ऊपर की साइड में, ये पट्टी हमारी बाहर की साइड भी नहीं दिखेगी और हमारी जो सूट की साइड है वो बिल्कुल मजबूत हो जाएंगी। ये पट्टी ज़्यादातर बड़े बड़े टेलर भी नहीं लगाते, वो आई बना देते हैं जिससे हमारी सूट की साइड जल्दी फट जाती है। लेकिन मैं आपको हर एक चीज़ घर बैठे सिखा रही हूँ, तो आप इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। वीडियो को वॉच तो करना है और साथ में आप सूट भी सिल सकते हैं। देखो बाहर की साइड भी नहीं दिखाई दे रही। अब यही सेम मैं इस साइड में भी लगाऊंगी पट्टी को। ये दोनों साइड में मैंने पट्टी लगा ली है, ये देखो।
अब मैं लगाऊँगी इसमें बाजू। बाजू कैसे लगाते पहले तो ये मैं इसको फोल्ड कर रही हूँ, कट, ये दोनों साइड में कट है ना, इसको ऐसे फोल्ड कर लूँगी। ये देखो, ये कट हमारे बहुत फ़ायदे के होते हैं। हम साथ में मतलब सूट की कटिंग करते समय अगर हम कट लगा लेते हैं ना, तो जब हम सूट सिलते हैं तो हमें कोई दिक्कत नहीं देता। तो ये वीडियो देखने से पहले आप मेरी फर्स्ट वीडियो को ज़रूर देखना, जो भी बिगनर्स है ना वो मेरी इससे पहले वाली वीडियो ज़रूर देखना, ताकि आपको कटिंग में हर एक कट मैंने क्यों दिया वो समझ में आ जाए। ये दोनों बाजू मैंने फोल्ड कर ली है। अब इस पर लगाएंगे हम बाजू का फिटिंग का निशान। फिटिंग का निशान कैसे लगाएंगे ये देखना। बहुत सारे सिलाई वाले ऐसे हैं जिनको ये नहीं पता, जो घर में सिलाई करते हैं, जिसने कुछ थोड़ा बहुत सीखा भी होगा, उनको भी ये पता नहीं होता कि हम ये आर्म होल कैसे जोड़ें, इस आर्म होल में बाजू कैसे फिट करें। तो मैंने इसमें यहाँ डेढ़ इंच का मार्जिन ले लिया, ठीक है, डेढ़ इंच का मार्जिन ले लिया है, ठीक है। वो भी यहाँ से मैं इस बाजू को यहाँ तक नाप लूँगी, ठीक है। जहाँ तक हमारी फिटिंग थी मैंने वहाँ पर ये निशान लगा दिया है। इससे क्या होगा, हमारी बाजू की जो है ना आर्म होल में जो फिट बैठेगी ना, बिल्कुल फिट बैठ जाएगी, नहीं तो कपड़ा ज़्यादा रहेगा नहीं कम। सेम निशान मैंने दूसरी बाजू में भी लगा लिया है ऐसे ही करके, ये देखो, क्योंकि हमारी दोनों साइड की कटिंग भी सेम है, फिटिंग भी सेम है, तो मैंने दोनों बाजू पर सेम निशान लगा लिया है। इससे क्या होगा कि दोनों बाजू सेम लगेंगी और फिटिंग में भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। ये देखो, अब मैंने दोनों बाजुओं पर लगा ली सिलाई, तैयार हो गई हमारी बाजू। आप भगा भगा के भी देख सकते हो, फ़ोन की जो प्लेबैक की स्पीड होती है उसे आप तेज़ करके भी देख सकते हो अगर आपको वीडियो थोड़ी स्लो लगे तो। वैसे इतनी स्लो तो मैंने वीडियो भी नहीं बनाई। ये इसका ऊपर वाली साइड और बाजू की भी ऊपर वाली साइड और सूट की भी ऊपर वाली साइड जिसकी छटाई हो रखी है ना, दोनों छटाई वाले पीस मैंने पकड़ लिए एक दूसरे को। देखो ये सूट की छटाई वाला पीस और बाजू की छटाई वाला पीस। अब इसको रखूँगी मैं मशीन के नीचे। ये देखो, ये जो बीच वाली सिलाई थी बीच में ही है, ये कट का निशान दिया था ना मैंने जो बाजू के ऊपर, ये देखो बीच वाली सिलाई पर ही आ रहा है। ये देखो, अब मैं यहाँ से इसको पकड़ूंगी बीच से और आधे इंच का मार्जिन देते हुए, आधे इंच का कपड़ा तो हमें दबाना ही पड़ता है भाई बाजू में, इससे कम मत दबाना, आधे इंच का तो दबाना ही दबाना है, वरना बाजू निकल जाती है जल्दी सी खुसक के। अब बीच में सिलाई आ गई, इसको नीचे से ऊपर पकड़ो। ये देखो थोड़ा, अगर थोड़ा सा कपड़ा लूज होता है तो हमें ऊपर की साइड में सूट का कपड़ा खींच लेंगे और बाजू का कपड़ा लूज छोड़ देंगे। इससे क्या होगा, हमारी बाजू का जो कपड़ा कई बार खिंचा हुआ नहीं दिखाई देता, वो बिल्कुल भी खिंचा हुआ दिखाई नहीं देगा। और ये बीच वाले किनारे हम एक को दूसरी साइड में और दूसरे को दूसरी साइड में फोल्ड करके इससे हमारे अगले जो फर्स्ट वाली सिलाई थी ना वो हमें दिख जाएगी और सिलाई लग जाएगी। देखो देखो कितने अच्छी तरीके से मैंने बाजू को जोड़ दिया, ठीक है। बिना झोल के बाजू बिल्कुल अच्छी जुड़ गई है। देखो कोई भी खिंचावट नहीं है, ना तो सूट में और ना ही इसकी बाजू में। अब सेम प्रोसीजर यही ऊपर वाली साइड मैंने इसकी उठाई और सूट की भी। अब इसको फिर से मशीन के नीचे रख के देखो, ऐसे चला रही हूँ मैं, आधे इंच का मार्जिन देते हुए। देखो बीच का जो कट था वो बाजू की सिलाई, मतलब जो कंधे की सिलाई है ना, सेम उस पर ही आया है। बूट को थोड़ा उठा उठा के चलाना ताकि इसमें झोल ना आए, हल्का हल्का सा उठा लेना अगर कहीं दिक्कत आए तो। ये देखो फिर मैंने नीचे से ऊपर की साइड में पकड़ा और देखो जो थोड़ा सा लूज कपड़ा था इसको मैंने ऊपर ही एडजस्ट कर दिया। अब ये देखो एक को मैंने दूसरी साइड में फोल्ड कर दिया, एक को मैंने ऊपर वाली साइड में। इससे क्या होगा कि हमारी जो सिलाई जहाँ से हमने स्टार्ट की थी ना वो दिख जाएगी और सिलाई को वहीं पर ला के छोड़ना है। ये देखो बाजू की सिलाई बिना झोल के। अब ये कट था नीचे जो मैंने दिया था, इस कट को फोल्ड करो यहाँ से और दूसरी साइड से भी ऐसे फोल्ड करेंगे ना तो ये जो कपड़ा है ना वो हो जाएगा ठीक। अब इसको ऐसे फोल्ड करेंगे, ये देखो कट वाले निशान को कट वाले निशान से मोड़ेंगे, यहाँ से पकड़ लिया और यहाँ से पकड़ लो। देखो ये मैंने मोड़ दी बिल्कुल फिनिशिंग के साथ, मतलब झोल नहीं गिर जाता है, वो झोल नहीं गिरेगा। जितनी हमारी थी वही निशान हम यहाँ पे लगाएंगे। ये बाईस आया तो इसको दोनों साइड से हम थोड़ा थोड़ा और दो पॉइंट कम कर देंगे। जो हमारी थी ना हिप फोर्टी थ्री, वो यहाँ पे फोर्टी थ्री ही रखनी है। ये देखो अब इसको मैं ऐसे कर रही हूँ फोल्ड, देखो ये मैंने फोल्ड कर दिया। जो मैं फोल्ड करके सिलाई लगा रही हूँ, मैं चारों सिलाई नीचे से ऊपर की तरफ ही लगाती हूँ। कई बार ऐसा होता है कि हमारी इसमें किनारे में ना झोल आ जाता साइड की में, नीचे से ऊपर अगर हम सिलाई लगाएंगे तो थोड़ा सा भी झोल नहीं आएगा और आसानी से हमारी साइडें फोल्ड हो जाएंगी बिल्कुल मस्त फिटिंग के साथ। ये देखो मैंने मोड़ लिए हैं, ना तो कोई छोटा बड़ा आया है और ना ही कोई झोल आया है। तो हमारा सूट सिलकर हो गया है तैयार। मैं इसको सुलटा करके दिखाती हूँ आपको, ठीक है।